दोस्तों, Aligarh muslim university के तीन इंपॉर्टेंट नोटिस आपके लिए लेके आया हूं। अभी भी सीटें बहुत खाली है। मॉपअप राउंड यानी स्ट्रे वैकेंसी या स्पॉट एडमिशन यानी सीटें जो खाली है उससे भरी जा रही है। तो बहुत सारे एडमिशन्स के लिए अभी सीटें खाली है। इसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करूंगा कि सीटें किस में खाली है, कितनी खाली है, वो पूरी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। इसके साथ साथ तीन इंपॉर्टेंट नोटिस आपको बताने वाला हूँ, तो तीनों नोटिस देख के जाइएगा, कोई भी नोटिस स्किप मत कीजिएगा। तो सबसे पहला नोटिस जो कि सबसे ज़्यादा मुझसे पूछी जाती है कमेंट बॉक्स में कि आपका सेल्फ फाइनेंस का रिजल्ट कब आएगा, तो साफ साफ यहाँ लिख दिया गया है इस नोटिस में कि 30 सितंबर तक लास्ट डेट होंगी सारे कोर्सेज का, एक्सेप्ट इन पांच कोर्सेज को छोड़ के। इन पांच कोर्सेज में सेल्फ फाइनेंस भी है, यानी सेल्फ फाइनेंस आगे और खींचने वाला है, यानी इसका रिजल्ट अक्टूबर तक खींच सकता है। तो 30 सितंबर तक इनका तो एडमिशन फॉर्मेलिटी नहीं होगा, लेकिन बहुत सारे मीडिया न्यूज़ के मुताबिक और इंस्टाग्राम पे एक AMU इन्फो है उनके मुताबिक 30 से पहले रिजल्ट आने की उम्मीद है। तो अभी 6-7 दिन बचा हुआ है इस महीने में, तो उम्मीद की जा सकती है। लेकिन AMU ने क्लैरिफाई कर दिया है, साफ साफ कह दिया है, दूध का दूध पानी के पानी, कि सेल्फ फाइनेंस का एडमिशन 30 सितंबर से पहले नहीं होने वाला। ये तो साफ साफ इस नोटिस में बोल दिया। जब AMU बोल ही रहा कि पहले नहीं होगा तो रिजल्ट पहले आने की उम्मीद कम है, तो रिजल्ट लेट आएगा, इतना जान लीजिए। बाकी बीबीए में, बीए बीएड में, बीएससी बीएड में ये तो अभी इस साल का नया कोर्स का आगाज़ हुआ है। मेडिकल सारे कोर्सेज में, फॉरेन नेशनल के एडमिशन्स में, एनआरआई के एडमिशन में, पीएचडी प्रोग्राम्स में और eleventh class eleven self finance में इसका एडमिशन अक्टूबर तक खींचने वाली है। तो ये पहला नोटिस है। दूसरा नोटिस मैं आपको बता रहा हूँ, तीन नोटिस है और भी मैं आपको आगे नोटिस बताऊंगा जिसमें सीटें खाली है। ये पहले इसका नोटिस आया था कि बीए बीएड और बीएससी बीएड का कोर्सेज का शुरुआत हो रहा है, लेकिन इसका कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आया था। तो अभी ऑफिशियल वेबसाइट पे देखेंगे, यहाँ पे office memo regarding introduction of new courses BA BEd और बीएससी बीएड, तो इसका ऑफिस मेमो आ गया है। ये ऑफिस मेमो वही है जो पहले आपको मैं शेयर किया था। 50 सीटें दोनों कोर्सेज में है, बीए बीएड और बीएससी बीएड। चार साल का इंटीग्रेटेड कोर्स है। पहले आपको बीएड करने के लिए तीन साल का ग्रेजुएशन प्लस दो साल का बीएड करना होता था। अब जो पाँच साल में आप बीएड करके निकलते हैं तो अब उसको चार साल में ही करेंगे। इसका स्टूडेंट का एक साल बचेगा और सरकार को, देश को फायदा होगा कि जो सही में टीचिंग में जाना चाहते हैं वो बारहवीं के बाद ही अपना करियर चेंज करे कि मुझे टीचिंग में जाना है। पहले क्या होता था, ग्रेजुएशन कर लिया, उसके बाद कुछ और कर रहे हैं और कहीं कुछ नहीं हुआ तो चलो बीएड कर लेते हैं, टीचर बन जाते हैं, हो सकता है सरकारी नौकरी भी लग जाए। तो पहले इस इच्छा से, इस ऑब्जेक्टिव से, इस विजन मिशन से करते थे कि कुछ नहीं हुआ तो टीचर बन जाते हैं। अब सरकार कह रही है कि टीचर बनना है तो बारहवीं के बाद ही आप डिसाइड करें। तो बारहवीं के बाद ही डिसाइड करने के लिए ये नोटिस जारी हुआ कि 50-50 कोर्सेज दोनों कोर्सेज में पचास पचास सीटें दोनों कोर्सेज में, यानी 100 सीटों का इजाफा हुआ है, 100 सीटों का बढ़ोतरी हुई है इस साल से। तो 50 सीटें आपको बीए बीएड में और 50 सीटें बीएससी बीएड में। मनपसंद का आप सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं, कौन सा सब्जेक्ट आप पढ़ाने वाले हैं। बाकी आप जो साइंस वाले हैं दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, आर्ट्स वाले बीए बीएड में ही कर सकते हैं। दोनों में 50% बारहवीं में होना चाहिए। एक अच्छी बात है कि ब्रिज कोर्स वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं, दीनी मदारिस वाला भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोनों के लिए ऑप्शन दिया है। क्वेश्चंस देखिएगा, रीजनिंग का आएगा 25 क्वेश्चंस, जनरल English के 25, टीचिंग एप्टीट्यूड का 25 और जनरल अवेयरनेस का 25 क्वेश्चंस। दो घंटे का टेस्ट होगा, 22 अक्टूबर को टेस्ट है। फॉर्म भरे जा रहे हैं, सात सौ रुपया है प्रोसेसिंग फीस, यानी फॉर्म भरने का फीस सात सौ रुपया है। 10 अक्टूबर तक लेट फी के साथ अप्लाई कर सकते हैं। तीन सौ रुपया बचाना है तो 5 अक्टूबर से पहले ही आपको अप्लाई करना होगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि लास्ट डेट याद रहना चाहिए और टेस्ट का डेट याद रखना चाहिए। सिलेबस क्या क्या पूछे जाएंगे, एज 24 साल से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए 1 जुलाई 2023 को। कहने का मतलब है कि ये बहुत अच्छा सिचुएशन है, बहुत अच्छा कोर्स है कि आपको एक साल बच रहा है और देश को भी फायदा हो रहा है। तो दो नोटिस हमने बता दिया। तीसरा स्पॉट एडमिशन का ये ताज़ा खबर आई है कि सीयूईटी के द्वारा जो एडमिशन्स हुए थे Sanskrit, Persian, women's studies, Hindi, philosophy, education, linguistic, Russian, geography, statistics में, इसमें सीटें खाली हैं। तो कितनी खुशी की बात है, जब सीटें खाली है तो एडमिशन कम रैंक वालों को भी मिलेगा। तो सीटें खाली है, इसके लिए इन्होंने किया है कि जो बच्चे ऑलरेडी एडमिशन ले भी चुके हैं वो अपना कोर्स का अपग्रेड कर सकते हैं। तो जो सीटें खाली रहेगी उसको फिर से दिया जाएगा। Those shortlisted and eligible candidates who have registered in any round online on the counselling portal of the university and are duly verified but not offered admission. आप टेस्ट दिए थे लेकिन आपको कोई एडमिशन नहीं मिला है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो may modify their choice using their previous login credential latest by 26 सितंबर। 26 सितंबर से पहले आप लॉगिन करके फिर से अपना चॉइस चूज कर सकते हैं। जैसे अभी जामिया में निकला हुआ है आ, सीट वैकेंसी का, आई बटन पे एंड स्क्रीन पे डाल दूंगा। उसी तरह AMU में भी बहुत सारे सीटें खाली है, तो सीटें खाली है उसको भरी जा रही हैं। तो आप इस आ, सीटें खाली का फ़ायदा उठाइएगा। जो एडमिशन ले चुके हैं उनका कोर्स का अपग्रेड करने का मौका दिया है 26 से 9 तक रिटर्न एप्लीकेशंस लिख के। जो लोगों को अभी तक एडमिशन नहीं मिला है उन लोगों को 26 सितंबर तक ऑनलाइन लॉगिन करके आपको ऑप्शन देने हैं। काजी जुबैर अहमद जो कि सीनियर सेक्शन ऑफिसर है एडमिशन सेक्शंस के, office of the controller of examinations को, उनका ये एडमिशन का नोटिस है। बहुत खुशी की बात है कि सीटें खाली है, तो जिन लोगों को अपग्रेड करना है वो एप्लीकेशन लिखे, जिन लोगों का फ्रेश एडमिशन लेना है वो ऑनलाइन अभी काउंसलिंग पोर्टल पे जाएं। जैसे आपने काउंसलिंग के लिए लॉगिन किया था, लॉगिन करके वही सेम क्रेडेंशियल लॉगिन करके यूजर आईडी पासवर्ड जो पहले था वही लॉगिन करके आप अपना मनपसंद कोर्स चूज कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो तो पसंद आई होगी क्योंकि एडमिशन्स के सिलसिले में था, नए कोर्सेज का आगाज़ हो रहा है, नए नए चांसेस मिल रहे हैं एडमिशन्स के लिए। इसके साथ साथ आपका सेल्फ फाइनेंस का भी अपडेट दे दिया। तो मिलते हैं ऐसी यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय AMU।